भारत की हरी भरी पहाड़ियों के बीचों बीच एक छोटा सा गांव था, जिसमें सपेरों की एक बस्ती थी। पूरा गांव खुशहाल था। सपेरे सांपों की पूजा करते, उन्हें दूध पिलाते और उनके जहर से दवा बनाते और लोगों का इलाज करते। सब कुछ शांतमय रूप से चल रहा था। उसी बस्ती में एक फुलवा और शांतरु नाम का इच्छाधारी नाग और नागिन का जोड़ा भी रहता था, जिनका आपस में बहुत स्नेह और प्रेम था। उनको भगवान शिव का वरदान था कि वो अपनी इच्छा से इंसान और नाग दोनों रूप अपना सकते थे। दोनों का जीवन हंसी खुशी से बीत रहा था। फिर अमावस की वो मनहूस रात आई जिसने उनके जीवन को तहस नहस कर दिया। जंगल में पास के शहर से कुछ दोस्त मौज मस्ती करने और शिकार खेलने के लिए आए हुए थे। शिकार की तलाश में वो सारे दोस्त जब जंगल में इधर उधर घूम रहे थे तो उसी वक्त उन्होंने फुलवा और शांतरु को जंगल में एक दूसरे की बाहों में बाहें डाले नाचते गाते देखा और देखा कि वो दोनों नाचते नाचते इंसान से नाग के रूप में ढल गए। ऐसे में उन्होंने दोनों सांपों को पकड़ना चाहा। जब फुलवा और शांतरु को पता चला तो वो वहां से भागने लगे। उनको भागता देख शिकारी दोस्तों ने उन पर गोलियों की बरसात कर दी। ऐसे में फुलवा तो भागने में सफल हो गई, लेकिन भागते भागते शांतरु को गोली लग गई। शांतरु शिकारियों के हाथ तो नहीं आया, लेकिन गोली लगने के कारण थोड़ी देर बाद उसने दम तोड़ दिया। जब कुछ समय बाद फुलवा वापस आई तो उसने अपने पति शांतरु को मरा हुआ पाया। उसे शांतरु की लाश देखकर बहुत दुख हुआ, लेकिन मरते हुए शांतरु की आंखों में उन चारों शिकारियों की तस्वीर छप गई। फुलवा ने शांतरु की लाश पर हाथ रख के कसम खाई कि जिन लोगों ने भी उससे उसका पति छीना है वे उनका सर्वनाश कर देगी। बदले की आग में नागिन ने उनका पता लगाया। अपने पहले शिकार का खात्मा करने के लिए एक दिन नागिन ने सुंदर सी नारी का रूप लिया और सड़क पर खड़े होकर गाड़ी का इंतजार करने लगी। पहला शिकारी, जिसका नाम विजय था, अपने किसी काम से जा रहा था। जब उसने सड़क पर खड़ी सुंदरता का मूरत बनी फुलवा को देखा तो उसने गाड़ी रोकी और उससे मदद के लिए पूछा। फुलवा उसके साथ गाड़ी में सवार हो गई और उससे अगले गांव तक छोड़ने को कहा। गाड़ी में बैठते ही फुलवा ने बीमारी का बहाना बनाया और बेहोश हो गई। सुंदर लड़की देख विजय की नीयत बिगड़ गई। वो उसे भीड़ भाड़ से दूर अपने फार्म हाउस पर ले गया। जब फुलवा की आंख खुली तो विजय ने कहा कि आप अचानक बेहोश हो गई थी, जिस वजह से वो उसे अपने घर ले आया। विजय ने उसे आराम करने को कहा, लेकिन फुलवा ने उससे उसके घर छोड़कर आने को कहा। तो विजय ने उसे कहा कि आज उसका जन्मदिन है और थोड़ी देर में पार्टी है। उसने फुलवा को पार्टी में शामिल होने के लिए कहा और कहा कि वो पार्टी के बाद उसे उसके घर छोड़ आएगा। फुलवा सब जानती थी कि क्या चल रहा है। वो चाहती थी कि विजय उसके बाकी तीन शिकारी साथियों को भी पार्टी में बुला ले, इसलिए उसने विजय से नज़दीकी बढ़ाई और उससे कहा कि वो अपने सारे दोस्तों को पार्टी में बुला ले। विजय ने फुलवा को दवा के बहाने नशे की गोली देकर सुला दिया। विजय को था कि नशे की वजह से अब फुलवा नहीं उठेगी, लेकिन फुलवा एक नागिन थी, उस पे किसी नशे का कोई असर नहीं होता था। लेकिन उसने जानबूझकर बेहोशी का नाटक किया। इतने में विजय ने अपने तीनों दोस्तों रमेश, सुनील और रोहित को भी रात रंगीन करने के लिए अपने घर बुला लिया। जब विजय अपने दोस्तों को फोन कर रहा था तो फुलवा ने चुपके से विजय की शराब की बोतलों में अपना जहर डाल दिया। थोड़ी देर में उसके दोस्त भी उसके फार्म हाउस पर पहुंच गए। खतरे से अनजान चारों दोस्त फुलवा के साथ हसीन पल गुजारने के लिए उत्सुक थे, लेकिन उन्हें नहीं पता था कि आज की रात उनकी आखिरी रात थी। फुलवा के होश में आने के इंतजार में चारों दोस्त मूड बनाने के लिए शराब पीने लगे। ये वही शराब थी जिसमें फुलवा का जहर था। थोड़ी देर शराब पीने के बाद उनको दिल में दर्द होने लगा और एक एक कर वो जमीन पर गिर गए और जान बचाने के लिए रेंगने लगे। इसी कश्मकश में फुलवा ने अपनी आंखें खोली और जोर जोर से हंसने लगी। उसकी हंसी देख चारों उसकी तरफ देखने लगे और उसके हंसने का कारण पूछा। तब फुलवा अपने असली भेस में आई और उसने बताया कि वो वही अभागन विधवा नागिन है जिसके पति को तुम लोगों ने मार डाला था। इतना सुनते ही वो चारों एक दूसरे की ओर देखने लगे और फुलवा से माफी मांगने लगे। लेकिन नागिन अपने दुश्मन को कभी नहीं छोड़ती। अब वो चारों अपने किए पर बहुत पछता रहे थे। धीरे धीरे तड़प तड़प के उन्होंने दम तोड़ दिया और ऐसे एक नागिन का बदला पूरा हुआ और उसने अपने मरे हुए पति से किया हुआ वादा पूरा किया। दोस्तों, उम्मीद है आपको हमारी ये कहानी पसंद आई होगी। ऐसी और रोचक कहानियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।